How to lose your breast fat and lift up your breast size forever in just two simple steps. जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने। सिर्फ दो आसान से स्टेप्स में आप लोग आसानी से अपनी फॉरएवर breast fat की जो प्रॉब्लम है उससे छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, गलती तो तब होती है जब आप अपने breast fat को कम करने की जगह छुपाने की कोशिश करते हैं। आपको लगता है कि अगर आप टाइट टॉप्स की जगह सूट पहनना शुरू कर देंगे दुपट्टे के साथ में तो breast fat दिखेगा ही नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दो सिंपल और आसान स्टेप्स में मैं आपको आज सिखाऊंगी कि कैसे आप अपने breast fat को हमेशा के लिए कम कर सकते हैं। और अगर आपके ब्रेस्ट सैगी हो गए हैं, ड्रूपी हो गए हैं, उनको भी लिफ्ट अप करने का आसान तरीका है। वैसे तो हमारा शरीर भगवान की देन है और जैसे ही मिलता है हमें वैसे ही एक्सेप्ट करना आना चाहिए। अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेवल इतना कर लेना चाहिए कि कोई फर्क ही ना पड़े अपनी फिजिकल अपीयरेंस से। ये बात तो सच है, लेकिन अगर हमारी फिजिकल अपीयरेंस ही हमें health problems देना शुरू कर दे और उसका फायदे की जगह नुकसान होना शुरू हो जाए तो क्या हमारा फर्ज नहीं बनता कि अपनी उस प्रॉब्लम को जल्द से जल्द ठीक कर ले? मैं हूं डाइटिशियन Natasha Mohan और आज मैं आप लोगों को ऐसी सीक्रेट्स बताऊंगी जो सिर्फ मैंने अपने ऊपर ही नहीं अपने क्लाइंट्स के ऊपर भी इस्तेमाल करी हैं। उनका भी breast fat बहुत रिड्यूस हुआ है, उनको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं और तो और वो इतने खुश हैं अपने ट्रांसफॉर्मेशन को देख के कि अब वो अपने मनपसंद कपड़े आसानी से पहन सकते हैं। तो आज वही दो सिंपल स्टेप्स मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूंगी जिनको जान के आप लोगों को भी बहुत फायदा मिलेगा। दोस्तों, अपने breast fat को हमेशा के लिए खत्म करने का सबसे पहला स्टेप है आपकी Diet, जिसके ऊपर निर्भर रहेगा कि आप लोगों का breast fat कितनी जल्दी खत्म होगा, क्योंकि ब्रेस्ट एक फैटी टिश्यू से बना होता है और इसके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंसेस की वजह से बहुत ज्यादा स्टबर्न फैट इकट्ठा हो जाता है। हार्मोन यानी कि एस्ट्रोजन, जो ज्यादातर औरतों में ही पाया जाता है। एस्ट्रोजन एक ऐसा फीमेल हार्मोन है, अगर एक्सेस में प्रोड्यूस हो तो उसकी वजह से आपकी ब्रेस्ट के अंदर फैटी टिश्यूज की मात्रा बढ़ जाती है। नेचुरली अब अगर फैटी टिश्यूज की मात्रा बढ़ेगी तो फैट भी तो वहीं पे एक्यूमुलेट होगा, इसीलिए शायद आप लोग की ब्रेस्ट हैवी है। लेकिन अगर आप लोग को ऐसी Diet दी जाए जो कि इस प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सके जो आपकी हार्मोन रिलेटेड एस्ट्रोजन से है, तो डेफिनेटली आपका breast fat भी कम होगा। और दूसरा सिंपल स्टेप है एक्सरसाइज। अगर हम अपनी ब्रेस्ट मसल्स को टाइटन और टोन करने के लिए ऐसी एक्सरसाइजेस करें जिससे सिर्फ हमारे ब्रेस्ट टिश्यू पर ही फर्क पड़ेगा, तो डेफिनेटली वो मसल्स टाइटन भी होंगी, टोन भी होंगी और ब्रेस्ट साइज रिड्यूस भी होगा। तो बस अब जल्दी से इन दो सिंपल स्टेप्स के बारे में अच्छे से जान लेते हैं ताकि हम इनका पूरा फायदा उठा के फाइनली अपने breast fat को कर सके बाय बाय।
दोस्तों, स्टेप नंबर वन यानी कि डाइट में मैं आपको चार ऐसी चीजें बताऊंगी जो आपको अपनी डेली रूटीन में डाइट में इंक्लूड करनी ही करनी है, और चार ऐसी चीजें जिनको आपको बिल्कुल भी नहीं खाना, क्योंकि उसी से आप लोगों को बहुत फर्क पड़ेगा। Number one on the foods to eat की लिस्ट पर है हेल्दी फैट्स। जी हाँ, फैट को फैट ही काटेगा, लेकिन आपने इंट्रोड्यूस करने हैं अपनी डेली डाइट के अंदर हेल्दी फैट, जैसे कि नट्स, सीड्स, ऑयल्स, इस प्रकार का खाना जो कि डेयरी प्रोडक्ट से भी रिच है, उसके अंदर भी हेल्दी फैट्स मौजूद है। लेकिन आज मैं अब आपको ऐसी जादुई सीड के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है फ्लैक्स सीड, जो आपको बहुत मदद करेगी जिन लोगों का खास करके breast fat ज्यादा है, क्योंकि इसके अंदर ऐसी एक जादुई चीज है ओमेगा थ्री फैटी एसिड के नाम से, जो आपके शरीर के अंदर oestrogen लेवल्स को बैलेंस करने में बहुत हेल्प करती है, जिसकी वजह से ही तो आपका breast fat ज्यादा है। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपने तकरीबन एक चम्मच रोस्टेड यानी कि भुना हुआ फ्लैक्सीड लेना है और उसको गरम-गरम पानी में मिला के और साथ में अदरक का जूस निचोड़ के उसमें लेना है। तकरीबन एक चम्मच अदरक का जूस और एक चम्मच फ्लैक्सीड पाउडर, बस इतना ही आपने लेना है, चाहे सुबह लीजिए या शाम को, किसी भी टाइम ले सकते हैं। लेकिन ये एक बहुत ही पोटेंट फैट कटर ड्रिंक है, खास करके आप लोगों के breast fat को कम करने के लिए। ये आपके शरीर में जाते ही एक थर्मोजेनिक इफेक्ट पैदा करती है, जिसकी वजह से आपकी डाइजेशन भी स्ट्रांग होती है और आपका मेटाबॉलिज्म भी फास्ट होता है। तो डेफिनेटली जब आपका full body fat burning process शुरू हो जाएगा तो breast fat कहाँ बचेगा। इस ड्रिंक को जरूर ट्राई करिएगा। Number two on the foods to eat की लिस्ट पर है फाइबर रिच फूड्स यानी कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। ये बड़े ही न्यूट्रिएंट डेंस होते हैं जिनके अंदर विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा एकदम भरपूर होती है। इससे आपके शरीर को बहुत फायदा मिलता है। तकरीबन चार से पांच सर्विंग तो आपको रोज लेनी ही लेनी है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की। इससे भी आपका मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होगा, जिसकी वजह से आपका फैट बर्निंग प्रोसेस फास्ट हो जाएगा। तो breast fat को कम करने के लिए इसको अपनी डाइट में इंक्लूड करना ना भूलें। Number three on the foods to eat की लिस्ट पर है eat good amount of protein. ये बहुत ज्यादा जरूरी है, अक्सर लोग इसे नजरअंदाज कर देते हैं। चाहे आप एक कटोरी भर के दाल लीजिए, राजमा लीजिए, छोले लीजिए, या फिर आप बोल भर के पनीर की सब्जी खाइए, सोया खाइए, या फिर अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो चिकन खा सकते हैं, एग्स ले सकते हैं। अपने दिन के तीनों मील्स में, हर मील में आपको अपने प्रोटीन इंटेक का बेहद ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ये आपके ना ही सिर्फ मेटाबॉलिज्म को फास्ट करेगा, आपकी डाइजेशन को भी बेटर करेगा, ना आपको लंबे समय तक भूख लगने देना, जिसकी वजह से आपको हंगर पैंग्स नहीं होंगे, ओवर ईटिंग नहीं होंगी और आपके शरीर को बहुत सारा और फायदा मिलेगा। और प्रोटीन रिच फूड्स खाने से सिर्फ आपका breast fat ही नहीं, फुल बॉडी फैट कम होने के भी बहुत चांसेस हैं। Number four on the foods to eat की लिस्ट पर है होल ग्रेन्स। अक्सर हम भूल जाते हैं जो खाने का स्वाद है अगर पूरी तरह से लेना है तो हमें उसको अनपॉलिश्ड, उसके रॉ फॉर्म में ही लेना चाहिए। जैसे हम गेहूं का आटा तो लेते हैं लेकिन चोकर को अलग कर देते हैं, दलिया बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आप चाहें, और अगर नॉर्मल गेहूं की रोटी है तो चोकर के साथ ही खाइए, छाने बिना खाइए, बहुत ज़्यादा फायदा करेगी। अगर आप चावल चूज कर रहे हैं तो ब्राउन राइस डेफिनेटली एक हेल्दियर ऑप्शन है, वो एक होल ग्रेन है, अनपॉलिश्ड वर्जन है। या फिर आप चाहें ज्वार, बाजरा, रागी, इन सारी चीज़ों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप डेली रूटीन में अपने लिए चाहे पोहा बनाएं, उपमा बनाएं, दलिया बनाएं, खिचड़ी बनाएं या फिर बनाएं रोटी, तो डेफिनेटली अगर आप ये वाली डाइटरी चेंजेस करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपकी बॉडी भी हेल्दी होगी, एनर्जेटिक भी होगी और फिजिकल अपीयरेंस वाइज आपको बहुत फर्क लगेगा अपने ब्रेस्ट साइज में। ये तो हो गई वो चार चीजें जो आपने रोज इंक्लूड करनी है, लेकिन उन चार चीजों का क्या जिनको आपने रोज अवॉइड करना है। सबसे पहले है आपकी लिस्ट पर रिफाइंड कार्ब्स, यानी कि white bread, pizzas, pastas and burgers. इनसे दूर रहिए, ये आपके लिए इतना अच्छा नहीं है। Number two on the foods to avoid की लिस्ट पर है एडेड शुगर। ये आपको मिलता है सबसे ज्यादा कोल्ड ड्रिंक से, जूसेस से, जो कि एक पैक्ड वर्जन में आती हैं। Number three on the foods to avoid की लिस्ट पर है foods with saturated fats and trans fat, जैसे कि समोसा है, ब्रेड पकौड़ा है या फिर है पैटी। इन सभी चीज़ों को खाने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब ये आपके शरीर में जाके उसको नुकसान पहुंचाती हैं तब आप लोगों को रियलाइज करता है कि आपने कितनी बड़ी गलती कर दी। यही वो चीजें हैं जिनकी वजह से आपके lifestyle डिसऑर्डर्स होने लगते हैं, जिसकी वजह से आपके फीमेल हार्मोन यानी कि एस्ट्रोजन के इम्बैलेंस होने के बहुत सारे चांसेस हैं। Number fourth on the list of foods to avoid पर है एक्सेस ऑफ हेल्दी फैट। पूरे दिन में आपको हेल्दी फैट्स की भी एक सर्टन लिमिटेड क्वांटिटी है, चाहे आप उसको नट से लीजिए या फिर तेल और घी से लीजिए। आपको पूरे दिन में जितने भी हेल्दी फैट्स कंज्यूम करते हैं वन टू थ्री टीस्पून तक अलाउड है, which will come from your visible fats, जैसे कि घी है, ऑयल है, कोकोनट ऑयल है या फिर सरसों का तेल है। अब ये तो हुई स्टेप वन की बात, लेकिन स्टेप टू का क्या हुआ? उसमें तो एक्सरसाइज थी ना। एक्सरसाइज भी ऐसी जो कि बहुत ही इफेक्टिव और आसान, कहीं पर भी बैठे-बैठे कर सकते हैं, लेकिन रोज करनी है इसी शर्त पे। आप देख सकते हैं कि मैं आपको ऑलरेडी एक्सरसाइजेस करके दिखा रही हूँ। दोस्तों, इन डेली एक्सरसाइजेस का ये फायदा है कि आपकी ब्रेस्ट मसल को टाइटन करेंगी, टोन करेंगी, उनको प्रॉपर एक शेप देने में बहुत मदद करेंगी। अक्सर देखा गया है जिन लोगों का breast fat बहुत ज़्यादा होता है उनको दिक्कत आती है, शेपलेस हो जाती है उनकी ब्रेस्ट, लेकिन इन एक्सरसाइजेस की मदद से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और अगर आप चाहें तो इन एक्सरसाइजेस के साथ में हल्का फुल्का कार्डियो भी कर सकते हैं, जैसे कि ब्रिस्क वॉकिंग हो, रनिंग हो, जॉगिंग हो, साइकिलिंग हो, या फिर अपना कोई भी फेवरेट म्यूजिक लगा के सिर्फ डांसिंग कर लीजिए, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप लोगों को breast fat कम करना है, क्योंकि आपकी ब्रेस्ट भी आपकी बॉडी से ही जुड़ा हुआ है और डेफिनेटली अगर बॉडी का फैट कम होगा तो आपकी ब्रेस्ट का फैट और आपका ब्रेस्ट का साइज भी रिड्यूस होगा। तो आप बिल्कुल निश्चिंत होके इन सभी एक्सरसाइजेस को रोज कर सकते हैं। और मेरा एक special video dedicated only to breast fat exercises बनाया गया है, जिसमें करोड़ों लोगों को फायदा मिला है। आपको भी मिलेगा अगर आप नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जल्दी से उस वीडियो की एक्सरसाइजेस भी करेंगे।
तो इन सभी चीज़ों को ट्राई करके देखिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको इन एक्सरसाइजेज और इन टिप्स से कितना फ़ायदा हुआ। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो बेहद पसंद आया होगा, तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको और बड़े सारे एक्साइटिंग वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर।